तो दोस्तों, आपने कई बार कहते हुए सुना होगा लोगों को कि आपकी कुंडली में राजयोग है, आपकी कुंडली में ये एक ऐसी ग्रह की युति है जो जीवन में बहुत ही अच्छे फल देगी। आपको हर समय कुछ ना कुछ आपके कुछ एक एज के फेस में आने पे आपको बहुत अच्छे फल प्राप्त होंगे। पर ये सब मनगढ़ंत बातें सी हो जाती हैं जब आपको जीवन में कुछ मिलता ही नहीं है। आपकी कुंडली में राजयोग होने के बावजूद भी आप फलित नहीं होता है वो राजयोग, और जीवन ऐसे ही संघर्ष और परेशानियों में गुजर जाता है। आज हम बात करने वाले हैं Budhaditya rajyog के बारे में, जो कि सूर्य और बुध के मिलन से बनता है, जो कि बहुत ही शुभ राजयोग कहा गया है। पर व्यक्ति जीवन में इस राजयोग के फल नहीं उठा पाता है, अच्छे फल नहीं मिल पाते हैं, जीवन कहीं ना कहीं संघर्ष में ही रह जाता है और व्यक्ति यही सोचने पर मजबूर हो जाता है कि कुंडली में जब ऐसे ग्रह मेरे बैठे हुए हैं फिर भी मैं परेशान हूँ, तो इसका कारण क्या है? क्या आपने कभी समझा है कि यह बुध आदित्य योग किसके लिए पॉजिटिव है और किसके लिए नेगेटिव है? यही मैं आज आपको समझाने वाला हूँ। तो दोस्तों, बुध आदित्य योग कुंडली में कहीं पर भी सूर्य और बुध की युति बन जाए, यानी कि, कि दोनों के दोनों किसी भी भाव में एक साथ आकर बैठ जाएं, तब इस केस में ये कहलाता है बुध आदित्य योग। क्योंकि सूर्य और बुध की दूरी ज़्यादा नहीं होती है, इसीलिए ये आसपास ही मूव करते रहते हैं। और जब ये मिल जाते हैं, अगर हम सूर्य और बुध के योग को थोड़ा डिफाइन करें तो ये बनता है सूर्य, जो कि आपका मान सम्मान, आपकी खुद की हेल्थ और आपकी आत्मा है। यानी कि वो आत्मा कैसी है, शुद्ध है या ख़राब है, क्या आपके अंदर वो चतुराई चालाकी है, क्या आपके अंदर इंटेलिजेंस पावर भर के भर भर के है, या फिर आपकी इंटेलिजेंस पावर काम ही नहीं आती है, या फिर आपके पास सब कुछ होते हुए भी इंसान एक तरह से ऐसे है जैसे कि आपके पास रेलगाड़ी तो है पर रेल चलाने के लिए पटरी नहीं है। यानी कि ये जीवन में बुध आदित्य योग के ऐसे मौके मिलते हैं जो इंसान को हमेशा उठाने की ओर लेके जाते हैं, यानी कि उसके राइज। और अगर हेल्थ की बात करें तो इंसान शरीर से भी स्ट्रांग रहता है, मानसिक लेवल भी उसका काफ़ी अच्छा रहता है। कुल मिलाकर व्यक्ति जब चारों खानों, जिसे कहते हैं कि इंसान के चार पिलर हैं, जिसमें कि उसकी सेहत भी है, उसका दिमाग भी है, उसका बिहेवियर भी है, उसको मौक़ों को तलाशने की शक्ति भी है, जब ये चारों पिलर स्ट्रांग होंगे तो व्यक्ति ऑटोमेटिकली जीवन में बहुत सी चीज़ें हासिल कर लेगा। अब बुध आदित्य योग देखिए, अगर मान लीजिए बुध आदित्य योग बनता है जो कि सूर्य और बुध के मिलन से बनता है, अगर मान लीजिए ये बुध आदित्य योग आपकी कुंडली में पहले घर में है, पांचवें घर में है, नौवें घर में है, छठे घर में है, तब इस केस में व्यक्ति को इस सूर्य बुध आदित्य योग के काफ़ी अच्छे फल मिलते हैं। पर ये फल खराब करने के देखिए बहुत से फैक्टर्स होते हैं। फैक्टर्स क्या, डिग्रीज, दोनों की ग्रहों की दूरी कितनी है। कई बार आपने सुना होगा कि बुध अस्त है, बुध अस्त, क्योंकि सूर्य के तेज ही इतना है कि इसके सामने कोई भी ग्रह टिक नहीं पाता है। जब किसी ग्रह का असर खराब हो जाता है साथ वाले ग्रह का, तब इस केस में वो बुध भी किसी काम का नहीं रहता है। यानी कि वो इफ़ेक्ट्स तो देता है पर उस स्ट्रेंथ से नहीं देता है जो इंसान को मिलने चाहिए। जैसा कि इंसान ने काफ़ी अच्छी तैयारी की, सब कुछ किया, पर लास्ट मोमेंट पे जाकर हो सकता है कि कोई कोई खराबी आ गई। जैसे कि एग्ज़ाम में होता है, इंसान ने अच्छा एग्ज़ाम में किया, प्रिपरेशन की, सब कुछ की, लास्ट मोमेंट पे जाके वही जो दिमाग में अच्छी तरह रटा हुआ था उस समय वो फेल हो गया। मान लीजिए इंसान को कोई बहुत अच्छा प्रोजेक्ट मिला, कहीं पर जॉब की बात है, इंसान फाइनलाइजेशन पर पहुंचने ही वाला था, पता लगा कि आपके हाथ से मौका फिसल गया। हो सकता है कि आपके जीवन में ऐसे मौके फिसल जाते हों जिनकी कि आपको कभी भी आशा ही ना हो, आपने कभी सोचा ही ना हो, और यही मौके फिसलना जीवन में तरक्की के जो रास्ते आपको मिलने चाहिए वही हाथ से निकल जाएं, तब आपको ये सोचना चाहिए कि कहीं ना कहीं आपके ग्रहों में कमज़ोरी है जो आपके जीवन में आपके स्तंभों को कमज़ोर कर रही है, जिसकी वजह से आप खड़े हो सकते हो, आगे बढ़ सकते हो, पर कुछ ना कुछ ये कारण होते हैं। अब हम और आगे बढ़ें तो यहाँ पर सूर्य बुध की युति को पॉजिटिव करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपके पास वो बंदूक है, वो शक्ति है जिसका कि आपको पता ही नहीं है। यानी कि एक शेर का बच्चा बकरियों के झुंड में पैदा हो गया और वहीं पल गया, यानी कि उसको अपनी शक्तियों का ही नहीं पता, उसकी शक्तियां कैसे इस्तेमाल होंगी यही नहीं पता है। एक फ़ौजी जिसको कि ट्रेनिंग दी, दी जाती है कि किस तरह से आपको डिफेंस करना है, किस तरह से आपको इस तरह की चीज़ें, इक्विपमेंट्स जो हैं, मिलिट्री इक्विपमेंट्स, वो इस्तेमाल करने हैं। अगर उसको ट्रेनिंग ही ना दी जाए, डायरेक्ट बॉर्डर पर भेज दिया जाए, तो क्या आपको लगता है वो लड़ पाएगा? नहीं लड़ पाएगा। इसी तरीके से आपके ग्रह होते हैं, हमें किस ग्रह की पॉजिटिव एनर्जी को जगाना है, किस ग्रह की पॉजिटिव एनर्जी को न्यूट्रलाइज करना है या शमन करना है, वो डिपेंड करता है उपायों पर।
लाल किताब की सभी सामग्री अब आप मेरी WhatsApp Catalog पर आसानी से देख सकते हैं और आप अपने एड्रेस पर मंगवा भी सकते हैं।
अगर आपकी कुंडली में सूर्य बुध आदित्य योग है तो इसको आपको समझना चाहिए कि कैसे हम एक्टिवेट करें। और एक्टिवेट करने के बहुत ही सिंपल तरीके हैं। सिंपल तरीकों में देखिए, सूर्य बुध के अलग-अलग उपाय भी होते हैं, बुध के भी उपाय होते हैं, और इन दोनों को मिलाकर भी एक उपाय होता है। जैसा कि मैं पिछली वीडियोस में भी बता चुका हूँ आपको, एस्ट्रो वास्तु के तहत एक छोटी सी चक्की का मॉडल आपको दिखाया गया था। ये चक्की का मॉडल आप जिस तरह से ये देख रहे हैं वीडियो में, इस तरह से चक्की का मॉडल अपने यहाँ पर बनवा लीजिए। जो आपके यहाँ पर ये बनाते हैं, इस तरह से चक्की का मॉडल ले लीजिए। और घर में अगर रखना चाहते हैं तो घर में इसे साउथ वेस्ट में रखिए। अगर सूर्य बुध की युति आपकी कुंडली में बारहवें घर में है, ट्वेल्थ हाउस में है, तो इसे साउथ ईस्ट में रखिए। अब आपने ये समझ लिया कि दो फैक्टर हैं जिस वजह से सूर्य बुध की युति को हमने एक्टिवेट करना है। सूर्य बुध की युति जब एक्टिवेट हो जाती है तब इंसान के सबसे पहले ये असर देती है कामकाज के हिस्से पर।
कामकाज का हिस्सा यानी कि रिज़्क और आमदनी जिसे कहा जाता है। अगर मान लीजिए इंसान कामकाज में पिछड़ रहा है, कामकाज में उसको वो इनकम हासिल नहीं होती है, करियर के फील्ड में कहीं वो पीछे है जिस वजह से वो इनकम हासिल नहीं कर पाता है, एक बेटर क्लिक नहीं उसको मिल पाते हैं कि वो करियर में ऊंचा उठ सके, राइज कर सके, तो इस केस में आपको सूर्य बुध को जगाना होगा। और सूर्य बुध को जगाने के लिए सिंपल है, क्योंकि एस्ट्रो वास्तु रेमेडीज़ के तहत हमें अपने घर के उन हिस्सों में उन पॉजिटिव ग्रहों की एनर्जी को स्थापित या फिर बढ़ाना होता है जिससे कि वो ग्रह काम करना शुरू कर देते हैं। अगर मान लीजिए आपकी कुंडली में सूर्य बुध सातवें घर में है, वैसे तो पूरी कुंडली में सूर्य बुध कहीं पर भी हो, किसी न किसी खराबी के कारण ही आपके जीवन में खराब असर आ रहे होंगे। अगर मान लीजिए खराब असर आ रहे हैं तो आप उपाय की ओर बढ़िए। अगर अच्छे असर आ रहे हैं, आपको कोई ज़रूरत ही नहीं है कुछ करने की, आप राइज कर रहे हो, तो प्रभु के भरोसे इस युति को सही रखने की कोशिश करिए, जो कि मैं अपनी वीडियोस में हमेशा बताता हूँ कि क्या परहेज होते हैं। मान लीजिए सूर्य बुध तीसरे घर में है तो अपनों से मत लड़िए और साथ ही साथ कन्याओं की सेवा करते रहिए। अगर मान लीजिए सूर्य बुध सातवें घर में है तो कन्याओं की सेवा करिए, ज़्यादा नमक का सेवन मत करिए, गुस्से पर काबू रखिए, ये कुछ परहेज होते हैं। और सूर्य नीच कहीं ना कहीं हो जाता है, पर इसकी नीचता को दूर करने के लिए बुध की सपोर्ट मिलते ही सूर्य अपने उसी रंग में आ जाता है जिसमें कि उसे होना चाहिए। अब ये सूर्य बुध की युति कुंडली में कहीं पर भी हो, आपको कुछ नहीं देखना है। घर का साउथ ईस्ट या साउथ वेस्ट ये डायरेक्शन है। अगर आपकी कुंडली में मान लीजिए सातवें घर में बुध है तो साउथ वेस्ट है आपके लिए। अगर मान लीजिए कुंडली में बारहवें घर में सूर्य बुध हैं तो ये साउथ ईस्ट हो गया आपके लिए। यानी कि इस दिशा में चक्की का मॉडल लाकर छोटी सी चक्की, देखिए आजकल के समय में बड़ी चक्की रखना पॉसिबल नहीं है, इसीलिए आपको छोटी चक्की बोला जा रहा है, क्योंकि पहले के समय में ये चक्की अक्सर लोगों के यहाँ हुआ करती थी और इस चक्की की पूजा भी होती थी और आज भी होती है। हमारे जो रिचुअल्स हैं, कई प्रांत हैं देश के जहाँ पर चक्की की पूजा होती है। अगर हम इस चक्की के बारे में समझें तो सूर्य बुध या फिर स्वयं भोलेनाथ और पार्वती का ये मेल है। और चक्की चलना मतलब यही है कि आपकी रोटेशन, इनकम फ्लो या करियर की चक्की चलती रहे। तो ये कुछ रेलिवेशंस होते हैं जिनकी वजह से हम इन उपायों को सार्थक कर पाते हैं। तो हमें इन उपायों को हल्के में नहीं लेना है, हमें इन उपायों को करना है, क्योंकि देखिए घर में डेकोरेटिव आइटम तो हम रखते ही हैं, तो क्यों ना ऐसी चक्की अगर हम डेकोरेटिव आइटम के तहत अपने घर में रख लें तो ये आपके करियर पर भी असर डालेगी और देखने में भी अच्छी लगेगी, क्योंकि लोगों ने बड़ी-बड़ी चक्कियाँ देखी हैं।
जैसे ही छोटी चक्की आपके घर कोई देखेगा तो बहुत खुश होगा। सबसे पहले तो यही पूछेगा ये कहाँ से लाए, बहुत सुंदर है। और आपके करियर और आपके जीवन में सूर्य बुध के मिलने वाले योग जो अच्छे मिलने फलित होने चाहिए वो भी होने शुरू हो जाएंगे। हाँ, इतना आप ज़रूर कर सकते हैं। मान लीजिए चक्की आपने रख ली है तो इसमें कुछ नाम के लिए एक दो दाना डालकर इसको घुमाते रहिए, कभी-कभी घुमा दिया करिए तो और भी बेटर इफेक्ट्स आ जाएंगे। और अब सूर्य बुध की जो युति है ये अगर ख़राब है तो कंडीशंस मैंने आपको बता दी, हो सकता है ये मंदे घरों घरों में चली जाए। मान लीजिए सूर्य बुध आठवें घर में आ जाएं, सूर्य बुध बारहवें घर में आ गए तब भी ये ख़राब कहलाता है। सूर्य बुध दसवें घर में आ जाए तब भी ये कहीं ना कहीं जीवन में खराबियाँ ले आता है। सूर्य बुध दूसरे घर में आ गए, सूर्य बुध पाँचवें घर में आ गए, या फिर सूर्य बुध आपके कुंडली में इस तरह से कहीं दूसरे ग्रहों के प्रभाव में आ गए, मान लीजिए राहु के प्रभाव में आ गया, मान लीजिए केतु के प्रभाव में आ गया, तब ये कहीं ना कहीं खराबियाँ ले लेते हैं सूर्य बुध की युति के योग वाले लोग। इनके जीवन में खराबियाँ अक्सर करियर और हेल्थ को लेकर आएंगी, क्योंकि सूर्य बुध हमारी इन्हीं चीज़ों को गवर्न करता है। व्यक्ति की एक मानसिकता कहीं ना कहीं डामाडोल रहेगी, इंसान के अंदर छल करने की प्रवृत्ति जागेगी, इंसान कहीं ना कहीं दूसरी चीज़ों की ओर आकर्षित होगा जो कि राहु या शनि से संबंधित होंगी। जैसे कि हो सकता है कि ये नशे की ओर बढ़ जाए, हो सकता है इसके अंदर झूठ बोलने की प्रवृत्ति आ जाए, अपनों को धोखा देने की प्रवृत्ति आ जाए, एक सीधे तरीके से ना चलने की प्रवृत्ति इंसान के अंदर आ जाए। क्योंकि सीधे तरीके से चलने वाला slow and steady wins the race, ये कहानी आपने सुनी होगी, ये कछुए की और खरगोश की कहानी थी। तो इसी तरीके से आपका जीवन कछुए की तरह ही बढ़े, पर बढ़े तो सही। इतनी ही आपको ज़रूरतें हैं जो कि ग्रहों की होती हैं, अगर ये पूरी करते रहें तो चीज़ें ऑटोमेटिकली बढ़ जाएंगी। अब सूर्य बुध अगर अच्छे भाव में हैं, मान लीजिए, वैसे माणिक पहनने की भी सलाह दी जाती है, माणिक यानी कि रूबी रत्न, रूबी रत्न को आप तांबे में या फिर आप सोने में बनवा के आप पहन सकते हैं, चांदी में भी पहना जाता है। अब ये रूबी रत्न को चांदी में, सोने में, ये तांबे में क्यों पहनाया जाता है, सबसे पहले समझ लीजिए, क्योंकि ये जो धातु हैं, सोना बृहस्पति की है, तांबा जो सूर्य की है, चांदी जो है चंद्रमा की है, तो इन तीन धातुओं में से किसी में भी रूबी को पहना जा सकता है। मान लीजिए सूर्य आपके पहले घर में है, सूर्य आपके दूसरे घर में है, सूर्य तीसरे घर में है, सूर्य चौथे घर में है, या फिर सूर्य पाँचवें घर में है, सूर्य छठे घर में है, सूर्य आठवें घर में है, सूर्य नौवें घर में है, या फिर सूर्य आपके बारहवें घर में है, तब इस केस में आप रूबी पहन सकते हैं। और सूर्य के साथ बुध की युति भी हो गई तब भी पहन सकते हैं, या फिर अकेले बुध भी आपकी कुंडली में तीसरे घर में है, अकेले बुध तीसरे घर में है तब भी आप रूबी पहन सकते हो। क्योंकि देखिए हमारे सूर्य जो हमारे अंदर आत्मा है, जो हमारे शरीर की एक स्ट्रेंथ है, ये सब सूर्य से देखी जाती है। सूर्य कमज़ोर वाले लोग अक्सर मौसम के बदलाव की चीज़ों को अपने ऊपर बर्दाश्त नहीं कर पाते हैं। कहीं ना कहीं सेहत की खराबियाँ आ जाना, कहीं ना कहीं विल पावर कहीं ना कहीं स्ट्रांग होती हुए भी वो काम ना कर पाना, एक कॉन्फिडेंस ना रहना, एक सोशल इमेज कहीं ना कहीं धूमिल पड़ना, व्यक्ति को एक सोशल रिस्पेक्ट के लिए सेक्रीफाइस करना पड़े, ये सूर्य की खराबियाँ हैं। तो माणिक पहनना कोई भी गलत नहीं है, ग्रहों के हिसाब से आप पहन सकते हैं। बाकी जो लोग वैदिक के अनुसार पहनना चाहते हैं, वैदिक कुंडली के अनुसार कि आपका लगन ये है, आपकी राशि ये है, वो भी पहन सकते हैं। नहीं तो लाल किताब में एक काफ़ी अच्छी बात है कि आप किसी भी रत्न को लाइफ टाइम मत पहनिए, सिर्फ और सिर्फ वर्षफल को देखिए कि वर्षफल के अनुसार आपके कौन से ग्रह को कौन सी एनर्जी देने की ज़रूरत है, उसके अनुसार रत्न पहन लीजिए, एक साल बाद रख दीजिए, फिर जब कभी वर्षफल के अनुसार उस ग्रह की स्थिति आएगी मजबूत, तब फिर पहन लीजिए। इसलिए रत्न को हमेशा बदल बदल के पहनिए ताकि आपको ये पता लगे कि मेरे को एक्चुअल में किस रत्न से फ़ायदा हुआ, किस समय पर आपको जो ज़रूरत है उस अनुसार उस ग्रह से वो एनर्जी लीजिए। हमेशा एक जैसे ही एनर्जी या फिर एक जैसे ही रिजल्ट किसी ग्रह के नहीं रहते हैं। तो दोस्तों ये बहुत लंबी थोड़ी चर्चा हो जाती है और इनके बारे में बाद में बात करेंगे, वीडियो अभी काफ़ी लंबी होती जा रही है। तो आप सभी लोगों को सूर्य बुध के उपाय करने हैं। बुध को स्ट्रांग करिए। बुध के बहुत से सिंपल सिंपल उपाय हैं। पक्षियों को दाना दीजिए, अपनी बहन बुआ मौसी बेटी जो भी है इनकी आप पालना करिए, इन सबको अच्छा रखिए, अपने बुध को स्ट्रांग रखिए, अपनी ज़ुबान गंदी मत करिए, अपने ज़ुबान को साफ़ रखिए, अपने दांतों का ख्याल रखिए, अपने जो हायर अथॉरिटीज़ हैं उनका ख्याल रखिए, उनके साथ मत झगड़िए, किसी प्रकार के कोई कंप्लेंट या वाद विवाद में मत पड़िए, पिता से संबंध अच्छे रखिए, अपनी आत्मा को शुद्ध रखिए। तो दोस्तों ऐसे ही शुद्धि के साथ बढ़ते रहिए और आप जीवन में अपने तरक्की करते रहें। तो मिलते हैं नई जानकारी के साथ नई वीडियो में, तब तक के लिए आज्ञा दीजिए, नमस्कार।